Welcome to zero Se Genius Tak. यदि आपको ssc gd या railway group d exams देना है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हमने 30 ऐसे सवालों को सेलेक्ट किया है जहां से आपके एग्जाम्स में सवाल पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, कौन सा राज्य छत्तीसगढ़ राज्य की सीमाओं को नहीं छूता है? आंसर होगा option number C, Paschim Bengal. Question number two, Guwahati के चित्रांचल पहाड़ी पर डैश का मंदिर स्थित है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, नवग्रह। क्वेश्चन नंबर तीन, क्षेत्रफल में कौन सा राज्य सबसे बड़ा है? आंसर होगा option number C, Rajasthan. Question number four, Madhya Pradesh में स्थित नेपानगर निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कागज बनाने का कारखाना के लिए। क्वेश्चन नंबर फाइव, कौन सा शहर अहमदाबाद से सबसे दूर है? आंसर होगा option number C, Aizawl. Question number six है, कौन सा भारतीय राज्य की सीमाएं म्यांमार से नहीं मिलती है? आंसर है option number C, Tripura. Question number seven, उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किसके द्वारा होता है? उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किसके द्वारा होता है? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, संसद के द्वारा। क्वेश्चन नंबर एट, उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है? ये सवाल हाल ही के railway exams में आया था। आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अप्रत्यक्ष रूप से। क्वेश्चन नंबर नाइन, कांग्रेस ने सन उन्नीस सौ तिरपन में टी प्रकाशम को दल बदलवा कर कहाँ का मुख्यमंत्री बनवाया था? आंसर है option number A, Andhra Pradesh का। कानून के समान संरक्षण वाक्य कहाँ से लिया गया है? आंसर हो जाएगा option number A, America. Answer है क्या? अमेरिका। क्वेश्चन आगे है, काला झंडा किसका प्रतीक है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, विरोध का। क्वेश्चन नंबर बारह, अकबर ने अपनी राजधानी को परिवर्तित कर आगरा से फतेहपुर सीकरी कब किया? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पंद्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में। कितने वर्षों तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सात वर्षों तक। क्वेश्चन नंबर चौदह, किन राष्ट्रीय नेताओं को लोकहितवादी कहा जाता है? किन राष्ट्रीय नेताओं को लोकहितवादी कहा जाता है? आंसर है option number A, Gopal Hari Deshmukh को। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, किस कांड के कारण असहयोग आंदोलन बंद करना पड़ा? किस कांड के कारण असहयोग आंदोलन बंद करना पड़ा? आंसर है option number A, Chauri Chaura कांड के कारण। क्वेश्चन नंबर सोलह, अध्यक्ष का पद कुछ समय के लिए खाली रहा? आंसर है option number A, Rajiv Gandhi की हत्या के कारण। क्वेश्चन नंबर सत्रह, किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है? किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, संयुक्त राज्य अमेरिका। क्वेश्चन नंबर अठारह, किस प्रधानमंत्री का कार्यकाल सबसे अधिक समय तक रहा? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री का। और आपको पता होगा कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति भी सबसे अधिक समय तक रहने वाले राष्ट्रपति हैं doctor Rajendra Prasad. Question number उन्नीस, केपी नहर किन दो राज्यों को जोड़ती है? आंसर है option number A, Andhra Pradesh एवं तमिलनाडु को। केपी नहर किन दो राज्यों को जोड़ती है? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु को। क्वेश्चन नंबर बीस है, कौन सी जल संधि अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा के समानांतर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बेरिंग जल संधि। गहरा नीला रंग होने के कारण किस जलधारा को जापानी लोग जापान की काली धारा कहते हैं? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, क्यूरोसिया जलधारा। क्यूरोसिया जलधारा को जापान के लोग जापान की काली धारा कहते हैं। ग्रेट बैरियर रीफ डैश के समीप स्थित है। आंसर हो जाएगा option number C, Australia. Question आगे है, बॉनविले बांध किस नदी पर स्थित है? बॉनविले बांध किस नदी पर स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, कोलंबिया नदी। आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कोलंबिया नदी। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, मजहर की घोषणा किस मुगल शासक ने की? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अकबर ने किया था पंद्रह सौ उनासी ईस्वी में। मजहर की घोषणा किसने किया था? अकबर ने किया था पंद्रह सौ उनासी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, किस नदी का डेल्टा चिड़िया के पर जैसा है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मिसिसिपी नदी। मिसिसिपी नदी अच्छा नाम है, मिसिसिपी नदी। आगे सवाल है, किस क्षेत्र के चरागाह को वेल्ड कहा जाता है? किस क्षेत्र के चरागाह को वेल्ड कहा जाता है? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दक्षिण अफ्रीका। क्वेश्चन आगे है, कौन सी एक नकदी फसल है? कौन सी एक नकदी फसल है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रबड़। और ये पूरे विश्व में सबसे अधिक ब्राजील में होता है। हरगोविंद खुराना को सन उन्नीस सौ अड़सठ में किस क्षेत्र के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चिकित्सा विज्ञान के लिए। क्वेश्चन आगे है, कौन सा देश एक वर्ष में सर्वाधिक मात्रा में कच्चे तेल का उत्पादन करता है? राइट आंसर होगा option number C, Saudi Arab. Question number तीस है, क्वेश्चन नंबर तीस है, उद्योगों के स्थानीयकरण का प्रतिरूप किसने प्रतिपादित किया था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वेबर ने। तो आपके लिए एक सवाल है, भारत में शंकुधारी वन कहाँ पाए जाते हैं? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पे लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। तो आप हमारे साथ रेगुलर जरूर रहिए, क्योंकि हम आपके सिलेबस के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवालों को सेलेक्ट करके आपसे डेली पूछा करते हैं। यदि आप रेगुलर रहते हैं तो हमारे वीडियो से भी आपके एग्जाम्स में खूब सारे सवाल लड़ते हैं, पूछे जाते हैं। बाकी आप coaching school tuition self study करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।